हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Rekha's Beauty World में। दोस्तों, मैं आज के वीडियो में आपको फेशियल स्ट्रोक्स की थ्योरी देने वाली हूँ। मसाज स्टेप, जब हम कोई भी अपना फेशियल करते हैं या फिर हम खुद का फेशियल करते हैं तो हमें अपने फेशियल के दौरान जो मसाज का स्टेप होता है, हमें उसमें कौन-कौन से स्टेप्स करने चाहिए मसाज के दौरान, वो मैं आज आपको बताने वाली हूँ। हर एक फेस का हमारा जो पार्ट्स होते हैं, नोज, फॉरहेड, जॉ लाइन, चिक, इन सब पर मसाज के कुछ स्टेप्स होते हैं, उन्हें हमें प्रॉपर वे में एक सही तरीके से फॉलो करना चाहिए। जब हम उन्हें सही तरीके से सारे स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो हम जो भी फेशियल करते हैं उसका एक हमें बेहतरीन रिजल्ट मिलता है। तो हमें इन स्टेप्स को जरूर फॉलो करना चाहिए। तो आज मैं उसी की आपको थ्योरी देने वाली हूँ, तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा ताकि आपको पूरे facial steps अच्छे से क्लियर हो जाएं और आप अपने फेशियल के दौरान इन स्टेप्स को फॉलो कर पाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जब हम ये हमारे फेशियल स्ट्रोक्स मसाज स्टेप्स, जब हम कोई भी फेशियल स्टार्ट करते हैं, मसाज स्टार्ट करते हैं, तो हमें जर्नल एप्लीकेशन करनी होती है। सबसे पहले जर्नल एप्लीकेशन के थ्रू हम जो प्रोडक्ट होता है मसाज की जो क्रीम होती है उसको हम स्प्रेड करते हैं पूरे फेस पर अपने। तो हमें क-, कैसे करना है इसे, start from the chin, cheek, nose, forehead, temple point, then slide down to chin. हमें स्टार्ट करना है चिन से, फिर चिक पे आना है, फिर नोज पे आना है, फिर फॉरहेड पे आना है, then temple point, then slide down to chin. देखा आपने कि जब हम, अ, जर्नल एप्लीकेशन में अपने, अ, प्रोडक्ट को स्प्रेड कर रहे हैं पूरे फेस पर, लगा रहे हैं अपने प्रोडक्ट को, तो हमने सारे पार्ट्स कवर कर लिया, पूरा फेस कवर कर लिया। चिन से स्टार्ट किया, cheek, nose, forehead, temple point और पूरा फेस पर हमने प्रोडक्ट को स्प्रेड कर लिया। तो हमारा फेस रेडी हो जाता है मसाज के लिए। ये मैं आपको अभी थ्योरी बता रही हूँ, मैं इसका पूरा डेमो देकर आपको बताऊंगी। पहले मैं डमी पे आपको फेशियल स्ट्रोक्स की प्रैक्टिस कराऊंगी, फिर मैं आपको फेस पर फेशियल का डेमो जब दूंगी तो उसमें भी आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। Then उसके बाद हम नेक पे आते हैं। नेक पे हम, हमें करना है अपवर्ड, हमें दोनों हाथों से अपवर्ड और अपलिफ्टिंग स्लाइडवर्ड, इसे हम फैनिंग भी कहते हैं, ये हमें नेक पर अप्लाई करने हैं। इनको करके मैं दिखाऊंगी आपको, तब और अच्छे से क्लियर होगा। अभी आप इन्हें नोट डाउन कर लीजिए ताकि मैं जब डेमो दूंगी आपको तो आपके पास नोट होगा, तो आपके पास आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। उस जब हम नेक कर देंगे तो then again हमें जनरल एप्लीकेशन करनी है ताकि वो प्रोडक्ट जो हमारे फेस पर है वो पूरे तरह से स्प्रेड होता रहे हमारे फेस पे। तो जनरल एंड हर एक स्टेप के बाद हमें जनरल एप्लीकेशन करनी है। नेक पर हमने अपवर्ड अपलिफ्टिंग हर एक स्टेप को आपको थ्री टू फोर टाइम्स करना है। ये नहीं कि आपने एक बार अपवर्ड अपलिफ्टिंग किया नेक पर और छोड़ दिया, नहीं, आपको थ्री टू फोर टाइम हर एक स्टेप को फॉलो करना है। Then हमारी जॉ लाइन आ जाती है। जॉ लाइन पे हम ज-, ज-, जाएंगे। जॉ लाइन पे हम सबसे पहला स्टेप करेंगे cupping and ironing out with both hand.
कपिंग और आयरनिंग आउट करेंगे हम दोनों हाथों से। देन हमारा आ जाता है pressing from the chin till the ear lobe. हम प्रेसिंग करेंगे चिन से लेकर ईयर लोब तक। फिर हमारे pinching same chin to till the ear lobe, pinching करेंगे हम चिन से ईयर लोब तक। ये तीन स्टेप हमारे जॉ लाइन के हो गए। जॉ लाइन पे हमें इन तीनों स्टेप्स को थ्री टाइम्स फॉलो करना है, थ्री टाइम्स करना है। उसके बाद देन अगेन हमें करना है जर्नल एप्लीकेशन। तो हमारी नेक कवर हो गई, हमारा जॉ लाइन कवर हो गया। देन हम आ जाएंगे अपने लिप्स पर। लिप्स पर हमें करना है criss cross with index finger. Index fingers के साथ हम क्रिस क्रॉस करेंगे। देन हम करेंगे half moon, start from lower lip to upper lip. Pressure देंगे हम अपर लिप पे थोड़ा सा और उसके बाद स्लाइड बैक आ जाएंगे चिन पर। फिर हमारा है small circle in the shape of half moon. Small circle बनाते हुए आएंगे हम लिप्स पर हाफ मून की शेप में और अपर लिप पर थोड़ा सा हल्का सा प्रेशर देंगे, देन स्लाइड बैक आ जाएंगे चिन पर। Make a figure of eight at the lip corner. उसके बाद हम करेंगे जर्नल एप्लीकेशन। तो ये फोर स्टेप हम लिप्स पर फॉलो करेंगे। तो देखिए आप कितने अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। मैंने आप सबके लिए नोट्स बनाए हैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो पाए। देन फिफ्थ पर, फिफ्थ नंबर पर आ जाएगा हमारा लाफ लाइन। लाफ लाइन में हमें करना है zig zag with index finger, uplifting, start from small finger to index, then index finger to small. अभी आपको थोड़ी कंफ्यूजिंग लग रहा होगा बट ये बहुत ज्यादा इजी है। जब मैं आपको करके बताऊंगी तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। उसके बाद हमारा है नोज। नोज पे हमें कौन कौन से स्टेप्स को फॉलो करना है? Clockwise and anti clockwise with index finger on the nose corner. Make figure of eight on the nose corner. Nose tip uplifting करनी है हमें इंडेक्स फिंगर से। देन हमें उसके बाद करना है criss cross with index finger till the hair line and slide back आ जाना है हमें। उसके बाद हमारा है वन हैंड कपिंग करेंगे हम, then chin line, other hand scissor stroke around the nose by pressing tear duct. Tear duct पे हमें हल्का सा प्रेशर देना है, बहुत ही लाइट। ये हमारे नोज के हो गए सारे स्टेप। वो चार स्टेप हमारे नोज के हैं, ये भी हम थ्री टाइम करेंगे। उसके बाद हम करेंगे जर्नल एप्लीकेशन। हर एक स्टेप को three times, three to four times करना है। उसके बाद आपको करनी है जर्नल एप्लीकेशन जो हमने शुरू में की थी। उसके बाद हमारी आईज आ जाती है। Make circle inward around the eyes, one hand cupping on the chin with another hand make figure of eight. ठीक है, फिर हमारा सेकेंड स्टेप है आईज पर make figure of eight in small circle with finger around the eyes. Third step है हमारा eye ball rotation with ring finger. Ring finger से हमें आई बॉल रोटेशन करना है क्योंकि रिंग फिंगर में हमारा प्रेशर बहुत लाइट होता है। Make figure of eight with ring finger on the corner of eyes. Corner eyes के कॉर्नर्स पर हमें एट की शेप में फिंगर से मसाज देनी है।
Then fifth number होगा हमारा आई का वाइब्रेशन विद बोथ हैंड, दोनों हैंड से हमें आईज पर वाइब्रेशन देना है। उसके बाद हमें हमें दोबारा से करना है जर्नल एप्लीकेशन। तो ये हमारे आई के स्टेप्स कवर हो गए। उसके बाद हम आ जाते हैं आईब्रोज पर। आईब्रोज पर करना है हमें अपलिफ्टिंग। आई होप कि आपको अच्छे से दिख रहा होगा। Uplifting eyebrows with index finger from one corner to another corner, pressing and ironing out with the with thumb and index finger. ठीक है, ये हमारे आईब्रोज के फेशियल स्ट्रोक्स हो गए। उसके बाद हमें अगेन जर्नल एप्लीकेशन करनी है। उसके बाद हम फॉरहेड पर आ जाते हैं। फॉरहेड पर हमें करना है uplifting with all fingers, start from one temple point to another temple point. Second हमें करना है make figure of eight horizontal position while cupping on the chin. Horizontal position में आपको एक हैंड से एट बनाना है अपने फॉरहेड पर और एक हैंड से आपको कपिंग मोशन में चिन को अप होल्ड करके रखना है। देन हमारा आ जाता है थर्ड फॉरहेड का step, criss cross with index finger of both hand, scissor stroke while making Z और friction it in it. Forehead पर नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट है हमारा one hand cupping to chin, cupping on chin and ironing out with all fingers. Six है हमारा टैपिंग ऑल फिंगर, टैपिंग करनी है हमें with the all finger, all fingers के साथ। तो उसके बाद देन अगेन हमें जर्नल एप्लीकेशन करना है। तो देखिए आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि फॉरहेड पर हमें सिक्स स्टेप्स को फॉलो करना है। इनको आपको रट्टा लगाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, इनको ना ही आपको लर्न करना पड़ेगा, ना ही आपको रट्टे लगाने की जरूरत है। जब मैं आपको इनका डेमो दूंगी, आपको बताऊंगी करके कि किस तरह से इनको करना है, फिर आप उसी तरह से अपनी नोटबुक को सामने रख के पांच छह बार इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको खुद ही ये लर्न हो जाएंगे। आपको कोई भी याद करने की इन्हें जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको हर एक स्टेप खुद ब खुद आप उसको अच्छे से कर पाएंगे। देन हम आज हमारा टेन पॉइंट है चिक्स पे आ जाते हैं हम। चिक्स पर हमें करना है बिग सर्कल, इनवर्ड मोशन में करना है, आउटवर्ड नहीं करना हमें। उसके बाद फिगर ऑफ एट बनानी है हमारे चिक्स पर और अपवर्ड एंड स्लाइडवर्ड करना है। ये हमारे फेस के पूरे स्टेप्स कंप्लीट हो गए सारे फेस के पार्ट्स के। फिर हमें थ्री वे स्ट्रोक करना है। थ्री वे स्ट्रोक में हमें pressing, pinching, tapping, small circle, knuckling, ये सारे स्टेप्स को फॉलो करना है। कहाँ से कहाँ तक? चिन टू ईयर लोब तक, lip corner to mid of the ear तक, nose corner to top of the ear तक। इन तीनों पर हमें ये सारे स्टेप्स को फॉलो करना है थ्री टू फोर टाइम्स। ठीक है। देन ये हमारे फेशियल स्ट्रोक्स कंप्लीट होते हैं। ये सारे फेशियल स्ट्रोक करने के बाद हमें अपने नाइन रिलैक्सेशन पॉइंट्स होते हैं हमारे, उनको हमें करना होता है। तो हमारे नाइन रिलैक्सेशन पॉइंट्स कौन से होते हैं देखिए, सबसे पहले आपको mid of the forehead, nose के ऊपर यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट होता है, आपको हल्का सा प्रेशर देना है, फिर सेकंड प्रेस करना है, फिर थर्ड, फिर आईज के कॉर्नर पर हमारा फोर्थ पॉइंट होता है, फिर हमारा नोज कॉर्नर पर फिफ्थ पॉइंट होता है, लिप कॉर्नर पर हमारा सेवन पॉइंट होता है, अंडर द लिप्स हमारा सॉरी लिप कॉर्नर पर सिक्स होता है और under the lips seven, back of the ear eight point और back of the neck nine point. ये हमारे रिलैक्सेशन पॉइंट्स हो गए कि जो हमने मसाज की है उसके बाद हमें अपने क्लाइंट को रिलैक्सेशन भी देना होता है, और या फिर इन पॉइंट्स को हम अपने जब खुद पे फेशियल करते हैं तो भी हमें इनका यूज करना चाहिए, बहुत अच्छा बेनिफिट मिलता है। देन हमारा ट्वेल्व पॉइंट होगा वाइब्रेशन, ठीक है, वाइब्रेशन देनी हमें फुल हैंड से, अपने दोनों हैंड से। उसके बाद हमारे लास्ट में एंड कर देना है फेशियल स्ट्रोक्स का फेदर टच के साथ। तो ये पूरी थ्योरी थी फेशियल स्ट्रोक्स की। जब आप इन सारे फेशियल स्ट्रोक्स को अच्छे से करते हैं, अच्छे से फॉलो करते हैं, तो आप जो भी फेशियल कर रहे हैं, कोई भी फेशियल हो, किसी भी स्किन टाइप पर हो, तो आपको एक बेहतरीन रिजल्ट मिलता है दोस्तों। तो यकीन मानिए, तो आपको इन सारे फेशियल स्ट्रोक्स को बहुत अच्छे से फॉलो करना है। मैंने इसीलिए सबसे पहले आपको फेशियल स्ट्रोक्स बताए हैं सारे, ताकि जब मैं फेशियल आपको करवाऊं, फेशियल का डेमो दूं, आपको फेशियल्स बताऊं, तो आप उन्हें अच्छे से आपको समझ में आ सके, क्योंकि आपके पास पहले से थ्योरी होगी तो वो आपको अच्छे से क्लियर हो पाएंगे, क्योंकि थ्योरी तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। इसीलिए मैं साथ के साथ आप लोगों के लिए थ्योरी भी नोट डाउन कर रही हूँ और साथ के साथ आपको थ्योरी भी देती जा रही हूँ। तो आई होप कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मैं जल्दी ही नेक्स्ट इसका प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगी आपको। तो नेक्स्ट वीडियो इसका प्रैक्टिकल का होगा, जिसमें मैं आपको करके बताऊंगी कि इन सारे स्टेप्स को आपको फेस पर किस तरह से करना है। तो उसमें आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे सारे स्टेप, आपको कोई भी स्टेप याद नहीं करना पड़ेगा, आपको खुद ब खुद सारे स्टेप्स अच्छे से आ जाएंगे। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। पास ही में बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे और आप उन्हें इजीली वॉच कर पाएं। क्योंकि मैं नेक्स्ट वीडियो इसके प्रैक्टिकल का बनाऊंगी तो आपको सारे स्टेप अच्छे से क्लियर हो जाएंगे कि आपको इन सारे स्टेप्स को फेस पर किस तरह से करना है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा ताकि मुझे मोटिवेशन मिले आपके लिए ऐसे ही बहुत सारे ब्यूटी, हेयर, मेकअप से रिलेटेड वीडियोस बनाने के लिए। तो चलिए मिलते हैं और जल्दी ही अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ख्याल रखिए अपना और अपनों का, और यूं ही प्यार बांटते रहिए। Take care, bye bye.